हमारे आयूवेट टीवी को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए लाग सब्सक्राइब बड़ंग को दबाईए और उसे दबाने के बाद बैल आइकन के बड़ंग को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियो के अपडेट्स आपको रेगुलर्ली मिलती रहें हो जाती है और open ports भी बंद हो जाते हैं यह पैक उन लोगों को लगाना चाहिए जिनकी skin काफी oily रहती है और इसी उनकी चेहरे की ports भी बंद हो जाते हैं अगर आखों के आसपास बारिक धारिया भी है तो वो भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं यह बहुत ही साधरन सा नुस्का है तो यह जानते हैं इस face pack को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए इसे बनाने के लिए हमें चैप से पहले चाहिए weed floor यानि की गेहूं का आटा अगर आप गेहूं के आटे का अपने चेहरे पर उप्योग करते हैं तो आपका चेहरा खुबसूरत और सुन्दर दिखता है इसमें आपको दो चमच बीट फ्लोर यानि की गेहूं का आटा लीना है और फिर इसमें आपको टर्मरिक यानि के हल्दी पाउडर कर स्वाल करना है हल्दी में कई ऐसे antiseptic और antifungal properties होती हैं किसी आपके चेहरे की किसी भी प्रकार की infection से आपको बचाती है इसके साथ ही हल्दी में वो प्लाचीन सभी गुण है जो आपकी स्कीन को चमकदार और गोरा बना सकती है इसमें आपको आधी चमच हल्दी पॉर्डर मिक्स करनी है स्कीन को चमकाने का भी काम करता है और जो हमारी चौथी चीश है वो है रोस वाटर गुलाव जल हमारे चेहरे को गुलावी और कोमल बनाने का काम करता है आप इसमें दो चमच या तीन चमच आवशक्ता क्यानुसार डाल ले और फिर इसके बार आपको इन सब को अच्छी तरह धो लें और धोने के बाद इसे आप अपने उंगली की मदद से अपने चेहरे पर अपलाई करें वो भी हलके हलके हातों से इसके बाद आप इसे 10-15 मिनिट के लिए सूखने के लिए छोड़ दें जब यह सूख जाए तो गुलाई के आकार में अपने हातों से अपनी उंगलियों से चेहरे की मसाज करें और 5 मिनिट बाद इसे ठंडे पाने शे वोश कर लें जब आप अपने चेहरे को वोश करेंगे तो आप देखेंगे कि पहले ही यूसे आपकी स्कीन चमकदार और गोरी है क्योंकि इस फेस पैक्ट में ली गई हर एक चीज बहुत ही करेंगा